ସାରା ଓଡ଼ିଶାର ଘରେ ଘରେ ପରିଚିତ ଏସିଡ୍ ଆଟାକ୍ ସର୍ଭାଇଭର ପ୍ରମୋଦିନୀଙ୍କର ଆଜି ହେଉଛି ଶୁଭ ବିବାହ ଏବଂ ଏ ବିବାହରେ ଅନେକ ଏସିଡ୍ ଆଟାକ୍ ସର୍ଭାଇଭର ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି, ଏସିଡ୍ ଆଟାକ୍ ହେଲା ପରେ ଯେଉଁମାନେ ସଂଘର୍ଷ କରିକି ସମାଜରେ ନିଜର ମୁଣ୍ଡ ଟେକି ସେମାନେ ବଞ୍ଚି ପାରିଛନ୍ତି, ସେମାନେ ଅନେକ ସର୍ଭାଇଭର ରାଜ୍ୟ ତଥା ରାଜ୍ୟ ବାହାରୁ ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ଅଛନ୍ତି। ଆମ ସହିତ ଅଂଶୁ ଏବଂ ଋତୁ ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି, ଯେଉଁମାନେ ରାଜ୍ୟ ବାହାରୁ ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହେଇକି ଅଛ, ରାଜ୍ୟ ବାହାରୁ ସେମାନେ ଆଜି ଓଡ଼ିଶା ଆସିଛନ୍ତି ଏବଂ ପ୍ରମୋଦିନୀର ବିବାହରେ ସେମାନେ ଯୋଗ ଦେଇଛନ୍ତି। ଆମେ ସିଧାସଳଖ ତାଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିବା। ମ୍ୟାମ୍, पहली बार उड़ीसा आए हैं या पहले भी मतलब मतलब कई बार आ चुके हैं, और क्या बोलना चाहेंगे आज जो प्रमोदिनी के शादी में आए हैं, एक सर्वाइवर के मतलब एक सर्वाइवर के हिसाब से आप क्या बोलना चाहेंगे?
उड़ीसा में हम लोग पहले भी आ चुके हैं क्योंकि हम लोग एसिड के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ते हैं, लोगों में अवेयरनेस लाने का काम करते हैं। तो वही है कि 2018 में एक मैराथन हुई थी जिसमें कि काफ़ी बच्चे आए थे, स्टूडेंट आए थे और उसमें हम लोगों ने अवेयरनेस लाने की कोशिश की थी उड़ीसा में। तो अभी अ, मेरी दोस्त प्रमोदनी की शादी है और बस इतना ही कहना चाहेंगे कि उनकी न्यू लाइफ जो है वो हैप्पी रहे और जो दुख उन्होंने झेले हैं अब उनको ज़्यादा दुख झेलने ना पड़े और हमेशा खुश रहें और उनको पूरी टीम की तरफ से बेस्ट विशेज़ हैं कि हमेशा खुश रहें।
मैडम, अगर आप देखा जाए तो सर्वाइवर कितना स्ट्रगल करते हैं और आपके बारे में अगर बोले कि आपका मतलब क्या हुआ था, मतलब आपके ऊपर कब एसिड अटैक हुआ था और किस हिसाब से आप ये सब चीज़ को उभरते हुए बाहर आए और आज मतलब बहुत सारे सर्वाइवर के साथ काम कर रहे हैं, उनको फिर से मतलब ज़िंदगी जीने के लिए हौसला दे रहे हैं।
मैं स्ट्रगल की बात करूँ तो मतलब अ, अभी भी स्ट्रगल चल रहा है और शायद शब्दों में उसको बयां करना अ, बहुत कम होगा क्योंकि अ, मतलब कि अ, लोग सही मायने में समझ भी नहीं पाते हैं किस तरीके से स्ट्रगल अभी हम बोल रहे हैं तो मतलब कि अ, सबको लग रहा है कि हाँ बहुत कुछ किया होगा, लेकिन यही है कि मेरे ऊपर 2014 में एसिड अटैक हुआ था और मेरे ऊपर एक 55 साल के बूढ़े व्यक्ति ने एसिड अटैक किया था और एसिड अटैक करने का रीज़न ये था कि वो मेरे से प्यार करते थे, मेरे साथ रिलेशन बनाना चाहते थे, तो मैंने इनकार किया तो फिर उन्होंने इसी कारण अ, मेरे पे अटैक कर दिया। और अभी हम छाव फाउंडेशन के साथ काम कर रहे हैं, लखनऊ में हम पीआर मैनेजर का रोल देख रहे हैं और अ, मतलब कि जो लोग घर से नहीं निकल पाते, जिन पे मतलब क्राइम होते हैं और वो अपने अ, जुर्म के खिलाफ लड़ाई नहीं लड़ पाते हैं, तो हम लोग उनको मतलब मोटिवेट करने का काम करते हैं। और जो लोगों पे एसिड अटैक हो जाता है तो उनको जॉब नहीं दी जाती है, तो मतलब कि हम लोग छाव फाउंडेशन में जॉब देते हैं और उनको उनके पैरों पे स्टैंड करने की कोशिश करते हैं।
मैडम, अगर आपकी बात अगर बोलेंगे, आप जैसे बोल रहे थे कि 55 साल के एक आदमी ने आपके ऊपर एसिड अटैक हुआ था, तो उस समय का हालात क्या था और अभी जो एसिड अटैक भी अभी भी देख रहे हैं हम, एसिड अटैक लगभग कम हो चुके हैं, लेकिन अभी भी गांव के अगर अगर बात करेंगे और अगर अंदर आएंगे तो बहुत सारे ज़िले में ऐसी बात हो रहे हैं, तो क्या बोलना चाहेंगे ये एसिड अटैक हो रहा है और खुले में भी आजकल भी बहुत सारे जगह में खुले में भी एसिड मिलता है?
हालात की मैं बात करूँ तो 2014 में या 2021 चल रहा है, कोई ज़्यादा बदलाव नहीं आया है। अभी तो आप सब लोग जानते हो कि टू ट्वेंटी ट्वेंटी में लॉकडाउन लगा था और उस बीच में भी कितने सारे एसिड अटैक हुए हैं और मतलब सब लोग घर में थे, लेकिन उसके बावजूद भी कितने सारे एसिड अटैक हुए हैं और एसिड अटैक जो है लगातार हो रहे हैं, एसिड अटैक बंद होने का नाम नहीं ले रहे हैं। तो वही है कि जब तक एसिड अटैक बंद नहीं होंगे तब तक हम लोग अपने आप में चेंजेस नहीं लाएंगे, हम अपनी सोच को साफ नहीं करेंगे, क्योंकि सामने वाले का पाँच मिनट का गुस्सा और दूसरे की पूरी लाइफ बर्बाद कर देता है। तो अगर वो थोड़ा अपने गुस्से पर कंट्रोल करे और सामने वाले की लाइफ के बारे में सोचे तो शायद कहीं ना कहीं क्राइम ख़त्म हो सकता है।
ଆମ ସହିତ ଋତୁ ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ସହିତ ମଧ୍ୟ ଆଲୋଚନା କରିବା କିଭଳି ଭାବରେ ତାଙ୍କ ଉପରେ ଏସିଡ୍ ଆଟାକ୍ ହେଇଥିଲା ଏବଂ କିଭଳି ଭାବରେ ସେ ସର୍ଭାଇଭ୍ କରୁଛନ୍ତି, ନିଜ ଜୀବନ ସହିତ ସଂଘର୍ଷ କରୁଛନ୍ତି। ଋତୁ, Argus News में आपका स्वागत है। क्या बोलना चाहेंगे? अगर पहली बात हम पहले आप सीधे पूछना चाहेंगे कि किस हिसाब से आपके ऊपर एसिड अटैक हुआ था और आप एक फिल्म में भी काम कर चुके हैं दीपिका पादुकोण के साथ, तो ये सब जो एसिड अटैक होता है इसके बारे में क्या बोलना चाहेंगे और आपके ऊपर किस हिसाब से हुआ था और उस वक्त और आज के भीतर में क्या अंतर देखते हैं आप?
अ, मैं मेरे ऊपर एसिड अटैक 2012 में हुआ था और मेरे कज़न ब्रदर ने मेरे ऊपर अटैक करवाया था। अ, मैं सोसाइटी की बात करूँ तो वो सपोर्टिव नहीं रहती है कभी भी और आज भी नहीं है। सोसाइटी आप और हमसे मिलके बनी है और सोसाइटी सपोर्टिव रहेगी तो एसिड अटैक नहीं होंगे, क्योंकि सोसाइटी तो लोगों से मिलके बनी ना, ये सोसाइटी है थोड़ी पे फिर होगी थोड़ी देर पे, तो मतलब अवेयर होंगे तो लोग एसिड अटैक नहीं होंगे। तो क्वेश्चन मिस कर रही हूँ मैं आपका, दोबारा रिपीट कर।
मैम अगर देखेंगे भाई की बात बोल रहे हैं, हम देखते हैं एक तरफा प्यार हो या कुछ आ, हालात हो या झगड़ा हो, उस हिसाब से एसिड अटैक लड़कियों के ऊपर होता है, लेकिन आज भाई के बात बोल रहे हैं, एक कजिन ब्रदर के बाद, तो क्या हुआ था, हालत क्या था और क्यों हुआ था?
वो मेरे से लाइक करता था और 2012 में अटैक हुआ था और बहुत मुश्किल दौर था वो जब, और सरवाइव करना बहुत मुश्किल है क्योंकि सोसाइटी सपोर्टिव नहीं होती है और फैमिली भी इतनी स्ट्रांगली मतलब फाइनेंशियली इतना स्ट्रांग नहीं रहते हैं कि वो अच्छे हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट करा करा सके, तो इसलिए बहुत ज़्यादा सर्वाइव करना पड़ता है एक सर्वाइवर को। और अटैक की बात करूँ तो मैं एक अटैक सिर्फ एक लड़की के ऊपर नहीं, पूरी फैमिली उसको सर्वाइव कर रही होती है, क्योंकि मैंने अपने केस में देखा और, और सबके केसेस में भी देखा है, क्योंकि फैमिली को भी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करने पड़ते हैं एक अटैक के बाद।
जब आपके ऊपर हुआ था फैमिली के मतलब क्या रिएक्शन था और इतना सपोर्टिव थे फैमिली, और उस टाइम का हालात को आप किस नज़र से देखते हैं, और आज भी अगर बात कर रहे हैं तो आप चुप हो जा रहे हैं, हम देख रहे हैं, तो क्या बोलना चाहेंगे?
अ, मैं फैमिली की बात करूँ तो मेरी फैमिली बहुत सपोर्टिव रही है, उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया क्योंकि यहाँ खड़ी हूँ तो उनकी वजह से। दोबारा जन्म होता है एक एसिड अटैक होने के बाद, क्योंकि बहुत बहुत ही ज़्यादा पेनफुल है वो एसिड अटैक, तो दोबारा जन्म मेरे मम्मी पापा की वजह से ही मुझे मिल पाया। और मैं मिस कर रही हूँ क्वेश्चन।
तो क्या बोलना चाहेंगे मैम कि जब एसिड अटैक होता है, आजकल भी खुले में हम देख रहे हैं, जैसे कि अब खुले में लोग एसिड ले रहे हैं, वो लड़कियों के ऊपर हो गया या कुछ भी झगड़ा हो गया तो आजकल लड़के के ऊपर भी एसिड अटैक हो रहे हैं, तो क्या बोलना चाहेंगे ये इसको कब तक बंद होना चाहिए, खुले में एसिड मिलना चाहिए क्या?
हाँ, 2013 में सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर आया था कि खुलेआम एसिड नहीं बिकेगा। वही है, अंशु ने भी बताया, लोगों की मेंटेलिटी है।
2013 में हो चुका है, मतलब हाई कोर्ट से ऑर्डर हो चुका है, लेकिन आज भी हाँ।
बता तो रही हूँ, वही बता रही हूँ। तो आज भी लो है, बट आज भी खुलेआम एसिड बिक रहा है। किसकी वजह से? आप खरीद रही हैं या तो मैं खरीद रही हूँ? हम ही लोगों से तो सोसाइटी और सब कुछ है, और हम ही एसिड खरीदने वाले होते हैं, लड़का या लड़की कोई भी हो। और लड़कों के ऊपर भी अटैक होते हैं, आपने ये क्वेश्चन किया तो फिर हमने जो डाटा देखा है 40% बॉयज़ भी है जिनके ऊपर एसिड अटैक हुआ है, और बहुत सारे केसेस रिपोर्ट नहीं होते हैं। तो ऐसा कह सकते हैं 50-50% का आंकड़ा है कि लड़कों के ऊपर भी अटैक होता है और लड़कियों के ऊपर भी, लड़कों के ऊपर भी अटैक होता है। रोकने की बात करूँ तो आज के आने वाले 20 साल तक भी एसिड अटैक नहीं रुक सकते हैं, मैं जहाँ तक भी देख रही हूँ। क्यों? क्योंकि आप और हम चेंज नहीं होना चाहते हैं, हम अपने आप को बदलना नहीं चाहते, हम अपनी सोच को बदलना नहीं चाहते हैं। हमको गुस्से में हम कुछ भी कर देते हैं, गुस्से में हम किसी के ऊपर एसिड फेंक देते हैं, तो ये कोई आ, अच्छी चीज़ नहीं है। मुझे लगता है कि लाइफ में आप अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर सकते तो लाइफ में कुछ भी कुछ भी आप नहीं पा सकते। कोई भी आपको मुकाम हासिल करना होगा वो नहीं आप हासिल कर सकते, क्योंकि आपकी आपको अपनी सोच चेंज करनी होगी। सोच चेंज होगी तभी एसिड अटैक भी बंद होंगे।
अगर मैम देखा जाएगा आज उड़ीसा में आए हैं, प्रमोदीनी के शादी में है, बहुत बार भी पहले भी देख चुके हैं और कई एसिड अटैक सर्वाइवर की शादी हो चुके हैं, तो इसके बारे में जो लड़के अपना रहे हैं लड़कियों को अगर हम देखा जाए तो समाज के जो एसिड अटैक हो रहा है तो पिछले आ, मतलब इस इसके बारे में क्या बोलना चाहेंगे, जो अपना रहे हैं, वो जो लड़के अपना रहे हैं उनके बारे में क्या बोलना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहती हूँ कि बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन होते हैं ना कि सब लोग, मतलब आपको लड़कों के ऊपर गुस्सा नहीं आता है क्या, आप लड़के लड़के ने एसिड अटैक किया तो आ, मैं मेरे ऊपर जिसने अटैक किया था वो एक लड़का था, मुझे बहुत गुस्सा है, पर मुझे सपोर्ट करने वाला भी एक लड़का था जो कि मेरा भाई मुझे हॉस्पिटल लेके गया था, मेरा इलाज करता है वो एक लड़का है। पूरा पूरा हाथ होता है, मतलब सिर्फ एक लड़की ही बच्चा पैदा नहीं कर सकती। हम जन्म लेते हैं तो उसमें भी एक पिता का रोल बहुत बड़ा होता है। तो मैं खुले खुले में मतलब ऐसे मैं मैं किसी भी तरीके की बात कर सकती हूँ, क्योंकि आ, हर एक सोच के तो लड़के नहीं हैं। किसी ने एसिड फेंका तो किसी ने बचाया भी तो है। मेरे कैंपेन में छाव फाउंडेशन में आलोक भाई हैं, आशीष भाई हैं, उन्होंने कैंपेन स्टार्ट किया, इस वजह से मैं आज यहाँ खड़ी हूँ और बा, बातें कर पा रही हूँ। और मैं ऐसे ही प्रमोदीनी और अंशु और ऐसी ही बहुत सारी लड़कियों के बारे में भी कहना चाहूँगी। 2016 में छाव फाउंडेशन के साथ प्रमोदीनी जुड़ी और वो अपनी बातों को सामने रख पाई। पिछले 9 साल से वो आ, कोमा में थी, वो चल नहीं पाती थी, उसको चलना नहीं आता था, वो देख नहीं पाती थी। छाव फाउंडेशन ने उसका चेन्नई में ट्रीटमेंट कराया, वो अभी देख पा रही है, वो एटलीस्ट वॉशरूम तो खुद चली जाती है, वो अपने कपड़े तो खुद वेयर कर सकती है। पहले तो उसकी मम्मी को सपोर्ट करना पड़ता था, तो वैसा ही है कि आलोक भाई नहीं होते, वो भी एक लड़के ही हैं, आशीष भाई नहीं होते, तो मैं इक्वलिटी में एक लड़कों को नहीं देख सकती।
आप फिल्म में भी काम कर चुके हैं, तो क्या बोलना चाहेंगे, कैसा एक्सपीरियंस था?
बहुत मज़ेदार था और, अ, मैंने देखा है कि, मैंने सुना है कि एक्टर्स में बहुत एटीट्यूड होता है, बट मुझे ऐसा कुछ चीज़ नहीं लगी। मैंने दो मूवीज़ में काम किया है, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, बहुत, अ, अच्छे से शूटिंग किया चार पाँच महीने और, अ, मैं बहुत खुश थी मतलब मिलके और सबसे मैं बहुत सारे एक्टर एक्टर्स से मिली, तो अच्छा एक्सपीरियंस था कुल मिला के।
ଆମ ସହିତ ଦୁଇ ଜଣ ଏସିଡ୍ ଆଟାକ୍ ସର୍ଭାଇଭର ଥିଲେ, ତାଙ୍କ ମନ କଥା କହୁଥିଲେ। ତାଙ୍କର ଗୋଟିଏ ହିଁ କଥା, କେବଳ ମାନସିକତାରେ ଏବଂ ନିଜର ଚିନ୍ତାଧାରାରେ ହିଁ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଦରକାର, ଯାହାଫଳରେ ଆମେ ସାରା ଦେଶ ତଥା ସାରା ବିଶ୍ୱରେ ଏଇ ଏସିଡ୍ ଆଟାକ୍କୁ ବନ୍ଦ କରିପାରିବା। ତିର୍ତ୍ତୋଲରୁ ଟୁନା ମଣ୍ଡଳଙ୍କ ସହ ଶତରୂପା ସାମନ୍ତରାୟ, Argus News।